साथ व्यों, वाइबरेन गुजरात समीट की एक और पहचान, नोट करने वाली है, आज वाइबरेन गुजरात वन टाइम इवेंट से एक इंस्टिटूशन बन गया है, जिसका सिस्टिम और प्रोसेस सरकार के भीतर और सरकार के बार साल भर स्वतह चलता रहता है। चीफ मिनिस्टर्स बढ़ले, करीब करीब पुनाने लीडिंग ऑफिसर तो सारे के सारे रिटार्ड हो गए, जो 2001 में पहली बार गुजरात आये होंगे, ऐसे अपसर, आज गुजरात समाल रहे हैं, सीनियर हो गए हैं, समय बढ़ला, लेकिन एक चीज नहीं बढ़ली, हर बार और वाइबरन गुजरात सफलता की नई उचाई तक पहुता रहा, ऐसा इसलिए हुआ, क्योंकि हमने प्रोसेस को संस्तागत बना दिया, इस सफलता की जो कंसिस्टन्सी है, उसके लिए यही ताकत इसका आधार है, और इसके लिए इंफ्रासेक्तियर पर भी वैसे ही बल द साथा था, पर कभी यहां साइन्स सिटी में ही तंबू लगागर के कारकम किया था, और आज महात्मा मंदिर बन गया, साथियों, जिस भावना के साथ हमने वाइबरेन गुजरात समीट को आगे बढ़ाया, वैसा आम तोर पर हमारे देश में बहुत कम देखने को मिलता है, हमें समीच करते थे तो गुजरात में, लेकिन हम इसके जरिये हर राज्य को लाब पहुंचाना चाहते थे, बहुत कम लोग हैं, जो हमारी सोच को आज भी समझ पाए हो, वो अपने एक दायरे में सिकूर करके बैठे हुए है, एक गुजरात का मुख्यमंत्री उस समय देश के मुख्यमंत्रियों को अग्रह करता था, कि समीट हो रही हैं, आप भी अपना जन्ना गाड़िये, आप भी अपना टॉल लगाईए, आप भी सेमिनार कीजिये, कि वाइबरन गुजरात समिट में दूसरे राज्यों को भी शामिल होने के लिए अउसर दिया जाता था, हमने राज्यों को इन्वाइट किया था, आप भी आईए, अपनी शक्ति इसमें लगाईए, फाइदा उठाईए, हमने स्टेट सेमिनार का आयोजन किया, जिसमें कहीं राज्या आते थे, और वाइबरन समिट के अधर में, कहीं पर उडिशा का समिट चल रहा है, कहीं पर हर्याना जम्मु किश्मीर का समिट चल रहा है, इसके अलावा गुजरात में आयुरुवेत का एक पूरे देश का समीट प्रोग्रेशिव फार्मर्स का एक बहुत बड़ा समीट और इंडिया लॉयर समीट ऐसे भाती-भाती के वर्टिकल्स इसका भी ताना बाना हम लगातार बनाते जाते थे हम गुजरात का विकात भी ने कर रहे थे